तीसरे दिन भी जारी है बारिश, किसानों की लगी लॉटरी, साथ ही बाढ़ की संभावना भी बनी। नमस्कार, आप देख रहे हैं श्रावस्ती तक न्यूज। इस वर्ष बारिश कम होने का प्रभाव उत्तर प्रदेश के कई जिलों ने झेला है। बारिश कम होने के कारण किसानों की धुकधुकी बढ़ गई थी। खेतों में खड़ी फसल बारिश की बूंदों का इंतजार करती रहीं, मगर फसलें प्यासी रह गईं, या यूं कह लें कि बारिश कम होने के कारण प्यास नहीं बुझ सकी। इधर किसानों के भी हलक सूख रहे थे। धान की फसलों का पानी के अभाव में ब्यास नहीं हो सका। बारिश के सारे माह गुजर गए, किसानों को निराशा हाथ लगी। मौसम तो खूब बनता, आसमान पर काले बादल झलक दिखलाकर उड़ते चले जाते। छुटपुट बारिश से फसलों और धरती की प्यास नहीं बुझ सकी। जैसे किसी प्यासे के सामने पानी हो और वह पी न सके। सितंबर यानी हिंदी का कुंवार माह चल रहा है। इस माह में बारिश कोई खास नहीं मानी जाती है, मगर ऊपर वाले का इंतज़ाम भी बहुत निराला होता है। वह कब क्या कर दे यह कोई नहीं जानता। पितृपक्ष लगते ही मौसम ने करवट बदला और तीसरे दिन लगातार तेज हवाओं के साथ रुक रुक कर बारिश जारी है। जिले के किसानों की तो जैसे लॉटरी लग गई। धान की फसलों में बालियां लगने का समय है। इस समय फसलों को भरपूर पानी की ज़रूरत होती है। पानी मिला तो बालियां भी दमदार दानों से भरी होंगी, जो होता हुआ नजर आ रहा है। वहीं हम बात कर लेते हैं पड़ोसी देश नेपाल के पहाड़ों पर ज़्यादा बारिश बताई जा रही है। इसी प्रकार बारिश जारी रही तो बाढ़ की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। एक बार फिर राप्ती नदी उफान पर आ सकती है, जबकि राप्ती का जल स्तर बीते सामान्य दिनों से ज़्यादा बताया जा रहा है। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर व सब्सक्राइब जरूर करें।